नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे छोटे से यूट्यूब चैनल पर। और मैं एक छोटे से गाँव की रहने वाली हूँ और आज मैं अपनी बेटी के लिए सिर के मसाज के लिए एक तेल बनाने जा रही हूँ जो कि बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। और मेरी बेटी दस दस साल की है और यही टाइम है उसके अच्छे बालों की ग्रोथ करने का और उसके बालों की जो ग्रोथ हो रही है वो अच्छी हो रही है। तो मैं जो तेल उसके सिर में लगाती हूँ, मैं वही तेल आज बनाने वाली हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर तेल बनाने के लिए, तेल को पकाने के लिए चूल्हे पर लोहे की कढ़ाई ली है। और यहाँ पर देखिए मैंने कुछ सामग्री ली है जिसमें मैंने प्योर सरसों का तेल लिया है, दो प्याज लिए हैं और एक कटोरी मैंने मेथी ली है दाने वाली और एक एलोवेरा है पूरा इस। और यहाँ पर देखिए एक चलनी है, चाय चलनी, जो हम तेल को छानेंगे और एक कटोरी है और एक कद्दूकश है।
तो दोस्तों, मैं जो तेल बनाने जा रही हूँ, वो बनाऊँगी मैं चूल्हे पर। और मैंने लोहे की कढ़ाई ली है, क्योंकि लोहे की कढ़ाई बहुत अच्छी होती है हमारे खाना खाने के लिए भी। और अगर हम मेहंदी घोलते हैं तो भी लोहे की कढ़ाई में घोलनी चाहिए सिर में लगाने के लिए। और अगर हम सिर में लगाने के लिए कोई तेल बना रहे हैं तो वो भी हमें लोहे की कढ़ाई में ही बनाना चाहिए। तो मैंने यहाँ पर दोनों प्याज को देखिए कस लिया है, कद्दूकश कर लिया है। और एलोवेरा को मैंने काट लिया है और काटने के बाद जो उसका छिक्कल था, चाकू की सहायता से मैंने उसके छिक्कल को उतार लिया है। और उसके अंदर से बड़ी आसानी से जो उसका गूदा होता है, पल्प होता है, वो निकल आएगा। देखिए कितनी आसानी से जो इसका पल्प था तो वो निकल आया है, इसका गूदा अलग हो गया है, छिक्कल अलग हो गए हैं। और अपने हिसाब से जितना भी एलोवेरा डालना चाहते हैं डाल सकते हैं। बाकी तो मैंने दो प्याज के हिसाब से दो पंखुड़ियाँ ली हैं एलोवेरा की। और ये शुद्ध एलोवेरा है, हमारे घर पर ही एलोवेरा का पौधा लगा हुआ है, मैंने उसी में से ये एलोवेरा निकाला था। और एलोवेरा से हाथ थोड़े चिकने हो जाते हैं तो मैंने हाथ पोंछने के बाद आग जलाई है चूल्हे में। और थोड़ी देर कढ़ाई गर्म होने के लिए रख देनी है, उसके बाद उसमें तेल डालना है। तेल दोस्तों आप कोई भी ले सकते हैं, आप चाहें तो नारियल का शुद्ध तेल भी ले सकते हैं और जो हमारा सरसों का तेल होता है कच्ची धानी का, वो भी ले सकते हैं आप। तो मैंने यहाँ पर सरसों का तेल लिया है क्योंकि थोड़ी सर्दियाँ चल रही हैं, मौसम थोड़ा ठंडा है तो नारियल का तेल जम जाता है, इसलिए मैंने सरसों का तेल लिया है।
अगर मौसम सर्दियों का होता तो नारियल का तेल भी बहुत फ़ायदेमंद होता है क्योंकि ठंडा होता है, लेकिन अभी मौसम सर्दियों का चल रहा है तो मैंने सरसों का तेल लिया है। तो तेल को मैंने कढ़ाई में डाल लिया है और तेल को गर्म होने देना है। और थोड़ा सा मैंने मेथी के दाने देखे डालकर देखे हैं तो तेल गर्म हो चुका है। और उसके बाद सबसे पहले मैं मेथी के दाने डालूँगी। आप चाहें तो मेथी को पीस कर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने दाने वाली ही डाल दी थी। और इसको लगातार चलाते रहना है और इसी के अंदर हमें प्याज को डालना है। और लगभग इन सभी चीज़ों को 30 मिनट तक लगातार चलाते रहना है ताकि जो भी प्याज, एलोवेरा, मेथी का रस है वो अच्छे से तेल के अंदर आ जाए। तो देखिए प्याज जो है सिकुड़ने लग गई है। और अब मैंने एलोवेरा का जो पल्प था, गूदा था, वो ले लिया है और उसको भी मैंने कद्दूकश कर दिया है। कद्दूकश करने से ये काफ़ी बारीक हो जाता है और अगर हम चाकू से काटते हैं तो थोड़ा मोटा रहता है। तो देखिए इसका जो पल्प है वो कितनी आसानी से बारीक हो गया है और इसको लगातार घुमाते रहना है। दोस्तों, ये तो हम सभी जानते हैं कि आजकल के जो खान पान की वजह है तो उसकी वजह से हमारे शरीर में बहुत कमजोरियाँ आ रही हैं, बीमारियाँ लग रही हैं और इसी तरह से यही कारण है हमारे बालों के सफ़ेद होने का, झड़ने का। और आजकल बड़ों के नहीं, बच्चों के भी उम्र से पहले ही बाल झड़ने स्टार्ट हो जाते हैं, सफ़ेद होने लग जाते हैं। मैंने बहुत सारे बच्चे देखे हैं कि पंद्रह साल की उम्र में ही उनके सारे बाल, जो सिर के बाल होते हैं वो सारे सफ़ेद हो जाते हैं, सफ़ेद पड़ जाते हैं। और बच्चों के ही बाल जब कंघी करते हैं तो बहुत ज़्यादा झड़ने लग जाते हैं। तो वो यही कारण होता है कि हमारे बाल बहुत ज़्यादा कमज़ोर होते हैं और बहुत ही कम उम्र में हमारे बाल झड़ने लग जाते हैं, सफ़ेद हो जाते हैं और दो मुँही बाल होने लग जाते हैं, रूखे रूखे हो जाते हैं। तो इसलिए अपने बालों में अगर अच्छे से हम मसाज करेंगे और अच्छे तेल से की जाए तो बालों की इन बीमारियों से बचा जा सकता है। तो मेरी बेटी अभी दस साल की है दोस्तों, इसलिए मैं उसके बालों पर थोड़ा ध्यान देती हूँ और इसी तेल से मैं अपने बेटे की सिर में भी मालिश कर देती हूँ, दोनों बेटों के मसाज कर देती हूँ। मेरा बेटा सार्थक तो रोज़ाना ही तेल लेकर बैठ जाता है कि मम्मी मेरे सिर में मालिश कर दो, उसे अच्छा लगता है। तो लड़कों के सिर में भी मसाज होनी चाहिए ताकि उनके बाल काले रहें, घने रहें। तो देखिए तीस मिनट हो गए हैं, तो मैंने कढ़ाई को नीचे उतार लिया है और थोड़ा ठंडा करने के बाद मैंने चलनी के अंदर छान लिया है इसको। जो भी इसमें प्याज, एलोवेरा और मेथी है वो सब चलनी में रह जाएगी और बाकी जो तेल है वो छन कर कटोरी में रह जाएगा।
और इसलिए मैंने प्लास्टिक की कोई कटोरी नहीं ली थी, क्योंकि स्टील की ली है, थोड़ा तेल गर्म है। और उसके बाद में इस तेल को हम चाहें तो किसी भी बोतल में करके रख सकते हैं, किसी भी शीशी में। आजकल जो तेल की शीशियाँ आ रही हैं उसमें ज़्यादा तेल भी नहीं निकलता है, बच्चे भी आसानी से निकाल सकते हैं। उसी में इसको भर कर रख लेंगे और ये तेल काफ़ी टाइम तक चल जाएगा। मैंने जो ये तेल बनाया है लगभग दोस्तों पंद्रह बीस दिन निकाल देगा ये मसाज से, क्योंकि मसाज हफ्ते में दो बार ही की जाती है और मैं तो लगातार करती रहती हूँ काफ़ी टाइम से, तो मैं अगर हफ्ते में एक बार भी कर दूँगी तो कोई दिक्कत नहीं है। तो इसी तरह से जब भी तेल ख़त्म हो जाता है मैं बना कर रख लेती हूँ। और अगर आपके पास एलोवेरा मेथी नहीं है तो आप सिर्फ प्याज का भी तेल बना सकते हैं। सिर्फ प्याज का तेल भी बालों के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। बाल अगर लंबे, घने और चमकदार होते हैं तो बालों की अलग ही सुंदरता दिखाई देती है और बालों से लड़कियों की सुंदरता बहुत ज़्यादा दिखाई देती है। फिर चाहे वो लड़की हो या फिर कोई महिला हो, उसकी सुंदरता उसके बालों से पहचानी जाती है। अगर बाल छोटे हैं तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन बाल घने और काले होने चाहिए तो बहुत अच्छे लगते हैं। लेकिन अगर लंबाई ज़्यादा है बालों की तब तो और भी अच्छी बात है। अगर किसी के इसी टाइम में ध्यान दे लिया जाता है कम उम्र में तो उसके बालों की जो लंबाई है वो अच्छे से बढ़नी स्टार्ट हो जाती है, बाल जो हैं वो ग्रो करने लग जाते हैं। तो इसलिए समय से ही बालों पर ध्यान देना चाहिए और हर माँ का फ़र्ज़ है कि वो अपनी बेटी की अच्छे से देखभाल करे बालों की। तो देखिए दोस्तों, तेल बनकर तैयार हो गया है। प्याज, एलोवेरा, मेथी का तेल बनकर तैयार हो गया है और ये बहुत ही हेल्दी तेल है जो कि बालों में लगाया जाता है। इसी प्रकार से आप भी बना सकते हैं और आप चाहें तो तेल कोई भी ले सकते हैं, नारियल का भी डाल सकते हैं और सरसों का भी। तो एक बार अपनी बेटी के लिए ऐसा तेल ज़रूर बनाकर देखिएगा। आपने देखा दोस्तों, मैंने आज अपनी बेटी के सिर में मसाज के लिए, बालों को स्वस्थ रखने के लिए एक बहुत ही हेल्दी तेल बनाया था और ये बहुत ही बालों के लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक है ये तेल। तो देखिए, एलोवेरा, मेथी और प्याज का मैंने तेल बनाया है। इस तेल को लगाने से बालों में चमक आती है, कालापन आता है और बाल झड़ने बंद हो जाते हैं, मजबूती आती है बालों में और सबसे बड़ी बात, बाल लंबे होते हैं। बालों के लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक तेल है। तो जब मेरी बेटी आएगी तो मैं उसके बालों में रात को इसी तेल से मसाज करूँगी। और लगातार तो नहीं, लेकिन मैं जब उस मेरी बेटी दो बार हफ़्ते में दो बार सिर धोती है तभी मैं रात को मसाज कर देती हूँ। और ये जो तेल है इससे बहुत अच्छा रिज़ल्ट देखने को मिलता है। तो लगभग आधा घंटा इस तेल को लगाकर मसाज करने से बालों में बहुत अच्छी मजबूती आ जाती है, चमक आ जाती है और बाल घने हो जाते हैं। और मेरी बेटी के जो बाल हैं वो बहुत ही मतलब बहुत खूबसूरत बाल हैं उसके। उसके बालों की लंबाई भी अच्छी है और बाल काले भी हैं और घने भी हैं। तो यही टाइम है, दस साल की उम्र है, यही टाइम होता है दोस्तों बालों की ग्रोथ बढ़ाने का। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। तो मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय। और जो बहन भाई चैनल पर नए आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। और जो बहन भाई वीडियो को देख रहे हैं प्लीज़ वीडियो को लाइक करके और शेयर करें, कमेंट करके बताएँ कि वीडियो कैसी लगी है।